हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 5 पर्यावरण अध्ययन यानी कि EVS के अंतर्गत पाठ 3 chakhne se pachne tak। तो आइए सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाठ पर, इसके बाद हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो आइए आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें पाठ 3 chakhne se pachne tak। तो बच्चों, आप देख रहे हैं यहाँ पर ये है EVS यानी कि पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत आपका चैप्टर नंबर 3 chakhne se pachne tak। आइए आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। सबसे पहले पढ़ लेते हैं स्वाद ही स्वाद। झुम्पा रसोई में गई और माँ से लिपट कर बोली, माँ मैं नहीं खाऊंगी कड़वे करेले, मुझे तो तुम गुड़ रोटी ही दे दो। माँ ने हंसते हुए कहा, कितना मीठा खाओगी, सुबह से सुबह भी तो तुमने चीनी वाली रोटी खाई थी। तुम बोर नहीं होती एक ही तरह के स्वाद की चीज़ें खाकर? झूलन ने झुम्पा को चिढ़ाते हुए कहा। झुम्पा तपाक से बोली, तुम बोर होती तो क्या इमली चाटते चाटते? जरूर नाम सुनते ही तुम्हारे मुंह में पानी आ गया होगा। झूलन बोली, मैं मीठा भी खाती हूँ, नमकीन भी। हाँ, खट्टी इमली मुझे बहुत ही पसंद है, पर मैं करेला भी खा लेती हूँ। या कह या कहकर झूलन ने माँ को देखा और दोनों जोर से हंस पड़ी। झूलन से झूलन झुम्पा से बोली, चलो एक खेल खेलते हैं। मैं तुम्हारे मुंह में खाने की कोई चीज़ रखूंगी, तुम्हें आंखें बंद करके उसे पहचानना होगा। झूलन ने चम्मच में नींबू के रस की कुछ बूंदें ली और झुम्पा को चखाई। खट्टा नींबू, झुम्पा फट से बोली। फिर झूलन ने गुड़ की डली उठाई तो माँ बोली, पीस कर। यहाँ पर देख रहे हैं ना बच्चों आप, ये है झुम्पा और झूलन, और यहाँ पर देख रहे हैं उनकी माँ भी है, और ये है यहाँ पर गुड़ की डली इसके हाथ में, आप देख रहे हैं ना यहाँ पर। तो माँ क्या बोली, माँ बोली पीस कर खिलाओ नहीं तो फट पहचान लेगी। झूलन ने थोड़ा सा गुड़ पीसकर झुम्पा को चखाया तो उसने पहचान लिया। इस तरह झुम्पा ने कई चीज़ें पहचानी। तो आप भी पढ़ रहे हैं ना हमारे साथ बच्चों, यहाँ पर आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। तली हुई मछली को तो झुम्पा ने बिना चखे ही पहचान लिया। तब झूलन बोली, अब नाक बंद करके पहचानो। झुम्पा ने चखा तो वह सोच में पड़ गई, कुछ कड़वा सा है, कुछ खट्टा सा, कुछ नमकीन सा, एक चम्मच और खिलाओ। वह बोली। झूलन ने चम्मच में करेले की सब्जी ली, झुम्पा की आंखों की पट्टी खोली और बोली, खाओ। झुम्पा भी हंसते हुए बोली, लो खिलाओ।
तो बच्चों आप ध्यान दें, यहाँ पर ऊपर आप ये पाठ पढ़ चुके हैं। इसके बाद यहाँ पर आपके लिए चर्चा करो और लिखो। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले क्या है, खट्टी इमली का नाम सुनते ही झूलन के मुंह में पानी आ गया। तुम्हारे मुंह में कब कब पानी आता है? अपनी पसंद की पांच चीज़ों के नाम और उनके स्वाद लिखो। इसी प्रकार से आगे लिखा है यहाँ पर, तुम्हें एक ही तरह का स्वाद पसंद है या अलग-अलग, क्यों? झूलन ने अगला है, झूलन ने झुम्पा को नींबू के रस की कुछ बूंदें चखाई, क्या कुछ बूंदों से स्वाद का पता चल सकता है? और अगला है यहाँ पर आपके लिए प्रश्न, अगर तुम्हारी जीभ पर सौंफ के दाने रखें तो क्या तुम बिना चबाए उसे पहचान पाओगे, कैसे? तो बच्चों इन प्रश्नों के जवाब आपको अभी मिलने वाले हैं। इसी वीडियो को आप देखते रहें, ध्यानपूर्वक देखते रहें। इसके बाद जैसे ही यह पाठ समाप्त होता है यहाँ पर हम आपको इन सारे प्रश्नों के उत्तर बताने वाले हैं। तो आप लगातार इसी प्रकार वीडियो देखते रहें और जुड़े रहें हमारे साथ। आगे यहाँ पर अगला प्रश्न है, खेल में झुम्पा ने मछली कैसे पहचान ली? वे कौन सी चीज़ें हैं जो तुम बिना देखे चखे केवल सूंघकर पहचान सकते हो? अगला है, क्या तुम्हारे घर पर किसी ने तुम्हें नाक बंद करके दवाई पीने को कहा है? वे ऐसा क्यों कहते होंगे? आगे है बच्चों यहाँ पर आंख बंद करके स्वाद पहचानो। आप देख रहे हैं यहाँ पर आंख बंद करके स्वाद पहचानो। अलग-अलग स्वाद की कुछ चीज़ें इकट्ठी करो और अपने साथी के साथ झूलन और झुम्पा की तरह खेल खेलो। अपने साथी को चीज़ें चखाओ और पूछो। यहाँ पर जो है फिर प्रश्न आपके लिए, स्वाद कैसा था, खाने की चीज़ क्या थी? अगला, जीभ के कौन से हिस्से में स्वाद ज़्यादा पता चल जा रहा था, आगे पीछे, बाएं या दाईं तरफ? इसके बाद अगला है, तुम्हें जीभ के कौन से हिस्से में कौन सा स्वाद ज़्यादा पता चला? अपने अनुभव के आधार पर चित्र में लिखो। और फिर है, कुछ खाने की चीज़ों को मुंह के किसी और हिस्से पर रखो, होंठ, तालू, जीभ के नीचे। क्या कहीं और भी स्वाद का पता चला? जीभ के हिस्सों का चित्र यहाँ पर देखें आप, चित्र दर्शाएं। तो यहाँ पर जो है आप चित्र दर्शाएंगे, ये बना रखा है यहाँ पर जीभ और उसके यहाँ पर जो है निशान लगा रखे हैं, आप इन पे नाम लिखेंगे। इसके बाद बच्चों आप देख रहे हैं यहाँ पर पाठ में, अभी हम केवल पाठ को देख रहे हैं। इसके बाद हम आपको प्रश्नों के उत्तर बताएंगे। तो यहाँ पर शिक्षक के लिए यहाँ पर संकेत है, आप जो है इसे ध्यानपूर्वक पढ़ें। आंखें बंद करके स्वाद पहचानो में बच्चों को खाने की चीज़ें एक ही तरीके से जैसे पीस कर खिलाने से चीज़ें आसानी से पहचानी नहीं जाएंगी। बच्चों को अलग-अलग खाने की चीज़ों के स्वाद बताने और नए शब्द ढूंढने के लिए प्रोत्साहित करें। अलग-अलग स्वादों के मेल जैसे खट्टा मीठा, तीखा चटपटा पर चर्चा करने से बच्चे खाने में इतनी विविधता को समझ पाएंगे। तो यहाँ पर आपके शिक्षक आपको ये सारे संकेत बताएंगे।
इसके बाद बच्चों आगे यहाँ पर पढ़ते हैं, जीभ के अगले हिस्से को किसी साफ कपड़े से पोंछो ताकि वह सूखा हो जाए। अब वहाँ चीनी के कुछ दाने या शक्कर रखो, क्या कुछ स्वाद आया? सोचो ऐसा क्यों हुआ होगा। आगे लिखा है, शीशे के सामने खड़े होकर अपनी जीभ की सतह को ध्यान से देखो, कैसी दिखती है, क्या जीभ पर कुछ दाने दाने जैसे दिखते हैं। आगे आपके लिए यहाँ पर बताओ, क्या बताना आपने, अगर कोई हमसे पूछे कि कच्चे आंवले या खीरे का क्या स्वाद है तो हमें सोचना पड़ेगा। नंबर दो, तुम खाने की इन चीज़ों जैसे टमाटर, प्याज, सौंफ, लौंग आदि का स्वाद का क्या स्वाद बताओगे। और फिर है, स्वाद बताने के लिए कुछ शब्द ढूंढो और खुद से सोचकर बताओ, बनाओ। कुछ चीज़ें चखने के बाद झुम्पा बोली, सी सी सी, सोचो उसने क्या खाया होगा। तुम भी इसी तरह कुछ खाने के स्वादों के लिए आवाज़ें निकालो। तो इस प्रकार से बच्चों यहाँ पर जो है कुल मिलाकर आप इस पाठ को ध्यान से पढ़ें। इसके बाद हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। आगे यहाँ पर लिखा है, अपने साथी से कहो कि वह तुम्हारे हाव भाव देखकर अनुमान लगाए कि तुमने क्या खाया होगा। और फिर आगे पढ़ते हैं यहाँ पर, चबा कर या चबा चबा कर खाओ, दोनों में अंतर बताओ। तो यहाँ पर है, सब मिलकर कक्षा में या गतिविधि करो, ब्रेड या रोटी का टुकड़ा या पके हुए चावल लो। इसके बाद यहाँ पर देख लेना आप, पहले रोटी का टुकड़ा या कुछ चावल मुंह में डालो, तीन चार बार चबाकर निकल जाओ। क्या चबाने से स्वाद में बदलाव आया? अब रोटी का टुकड़ा या कुछ चावल मुंह में डालो और तीस बत्तीस मिनट, तीस बत्तीस बार चबाओ। क्या देर तक चबाने में, चबाने से स्वाद में बदलाव आया? ये सब आपने लिखने हैं। चर्चा करो। फिर यहाँ पर है, घर में लोग तुम्हें कहते होंगे खाना धीरे धीरे खाओ, ठीक से चबाओ, खाना अच्छे से पचेगा। सोचो ये ऐसा क्यों कहते होंगे। इसके बाद लिखा है, जब तुम कोई सख्त चीज़ जैसे अमरूद खाते हो तो उसे मुंह में डालने से लेकर निगलने तक कौन से बदलाव आते हैं और कैसे? सोचो हमारे मुंह में लार क्या काम करती होगी। तो ये सब जो है यहाँ पर बच्चों आपके लिए लिखा हुआ है, आप इसे पढ़ें। आगे लिखा है यहाँ पर दिल की बात, आप देख रहे हैं यहाँ पर दिल की बात। तुम्हें क्या लगता है शरीर में खाना कहाँ कहाँ जाता होगा? दिए गए चित्र में खाना जाने का रास्ता अपने मन से बनाओ, अपने साथी का चित्र भी देखो। क्या तुम्हारा चित्र और साथी का चित्र एक जैसा है या अलग-अलग? और फिर क्या चर्चा करें, क्या तुमने किसी को कहते सुना है मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं? तुम्हें क्या लगता है भूख लगने पर सचमुच पेट में चूहे कूदते हैं? इसका जवाब अभी आपको मिलने वाला है। तुम्हें कैसे पता चलता है कि तुम्हें भूख लगी है? सोचो अगर तुम दो तीन सोचो अगर तुम दो दिन तक कुछ भी ना खाओ तो क्या होगा? और आगे लिखा है, क्या तुम दो दिन तक पानी के बिना रह सकते हो? सोचो जो पानी हम पीते हैं वह कहाँ से कहाँ जाता होगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर किस प्रकार से बच्चे हैं अलग-अलग पोजीशन में यहाँ पर।
भूख से तो मेरे सिर में दर्द हो जाता है। यहाँ पर ये लड़की कहती है कि भूख से मेरे सिर में दर्द हो जाता है। लड़का क्या कहता है, जब भूख लगती है तो मुझे गुस्सा आता है। और ये देखें ना आप यहाँ पर भी कैसे बैठे हुए हैं। और यहाँ पर जब मेरी बहन को भूख लगती है तो वह रोती है, मुझे भूख लगती है तो मैं भी रोता हूँ। इस प्रकार से आप देख रहे हैं यहाँ पर, जब मैं भूखा होता हूँ तो थका थका महसूस करता हूँ। जैसे ये यहाँ पर ये लड़का थका थका महसूस कर रहा है, इसे भूख लगी है। तो बच्चों आगे यहाँ पर नीतू को चढ़ाया गया ग्लूकोज, पढ़ लेते हैं थोड़ा इस पार्ट को। यहाँ पर नीतू को चढ़ाया गया ग्लूकोज। नीतू को पूरा दिन लगातार उल्टी होती रही, साथ में दस्त भी लग गए थे। उफ, कुछ भी खाओ या पियो तो उल्टी। उसके पिताजी ने उसे पानी में नमक और चीनी घोलकर पीने को दिया। शाम को डॉक्टर के पास जाने के लिए वह बिस्तर से उठी तो चक्कर खाकर गिर पड़ी। वे उसे गोद में उठाकर डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने नीतू को अस्पताल में भर्ती होने को कहा। ग्लूकोज चढ़ाने के लिए यह सुनकर नीतू सोच में पड़ गई। स्कूल में खेल के समय तो टीचर कई बार ग्लूकोज पीने को देती है, पर अब ग्लूकोज चढ़ाना क्यों है? डॉक्टर आंटी ने उसे बताया। उसे कहा, खाना और पानी शरीर में न रुकने की वजह से शरीर में कमजोरी आ गई है, तुम्हारा पेट खराब है। ग्लूकोज चढ़ाने से बिना खाए पिए तुम्हें जल्दी ताकत मिल जाएगी और हिम्मत भी। तो बताओ और फिर चर्चा करो। यहाँ पर भी है क्या लिखा है आप देख रहे हैं यहाँ पर बच्चों, बताओ और चर्चा करो। तुम्हें याद होगा कि तुमने चौथी कक्षा में नमक चीनी का घोल बनाया था। नीतू के पिताजी ने भी उसे यही घोल दिया। सोचो उल्टी दस्त होने पर यह घोल क्यों देते होंगे। और अगला प्रश्न है, क्या तुमने कभी ग्लूकोज शब्द सुना है या लिखा हुआ देखा है, कहाँ? अगला है, क्या तुमने कभी ग्लूकोज चखा है, उसका स्वाद कैसा होता है, अपने साथियों को बताओ। तो कुल मिलाकर बच्चों ये थे यहाँ पर इस पाठ को हमने अच्छी सी जानकारी ली है। आगे भी यहाँ पर बहुत कुछ है, आप इसे पढ़ें। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कहानी खिड़की वाले पेट की। तो आपने देखी बच्चों यहाँ पर यह कहानी पढ़ी अपनी पुस्तक में, कहानी खिड़की वाले पेट की। सुनो कहानी एक अनोखे पेट की, पेट में था छेद, कहानी छेद की। मार्टिन नाम का एक फौजी, भूल से पेट में लगी गोली, हुआ इलाज पर रह गया छेद, डॉक्टर के लिए बना खेल। बातें जान ली उसने भेद की, सुनो कहानी एक अनोखे पेट की। जब चाहें तब उसमें झांक लें, अंदर का सारा हाल भांप लें। क्या खाया क्या चबाया, क्या नहीं पचा क्या पचाया, कर सकते थे यह मीन मेक भी। सुनो कहानी एक अनोखे पेट की। आगे लिखा है, चीज़ें तो करती थी गड़बड़, उन्हें डालकर हाथ झटपट बाहर निकाल सकते थे, बदले में नया खाना डाल सकते थे। हाँ, दाल भात और सेब भी। सुनो कहानी एक अनोखे पेट की। खिड़की जैसे छेद वाले पेट की, इसके उसके सबके पेट की कहानी यह हमने नहीं गढ़ी, वर्षों पहले सच्ची थी घटी। पढ़ो कहानी एक अनोखे पेट की, पेट में था छेद, कहानी छेद की। और इसके लिखने वाले कौन हैं? यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, राजेश उत्साही। इसके बाद यहाँ पर फिर से एक पढ़ें, कहानी पेट में झांका जाना भेद। तो यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, कहानी पेट में झांका जाना भेद। तुमने कविता में जिस फौजी के बारे में पढ़ा वह सन 1822 में 18 साल का था और बहुत तंदुरुस्त था। जब वह गोली से जख्मी हुआ तो उसे डॉक्टर बोमोट के पास ले जाया गया। डॉक्टर ने मार्टिन की <coughs> अच्छी तरह से मरहम पट्टी की। धीरे धीरे उसका जख्म ठीक होने लगा, पर पेट का छेद नहीं भरा। लगभग डेढ़ साल के बाद डॉक्टर ने देखा कि मार्टिन के पेट में एक अद्भुत खिड़की सी बन गई थी। पेट की चमड़ी ने बढ़कर छेद को ढक तो दिया लिया था, पर ठीक उस तरह जैसे एक फुटबॉल का वासर होता है, यानी चमड़ी की एक तह के ऊपर एक और तह सी बन गई थी। निचली तह को दबाने पर छेद में से पेट में झांका जा सकता था। छेद में ट्यूब डालकर पेट का खाना भी बाहर निकाला जा सकता था। अब क्या था, डॉक्टर बोमट को मार्टिन का यह अजूबा पेट क्या मिल गया, मानो एक खजाना मिल गया। सोच सकते हो कितना समय लगाया होगा उन्होंने इस पेट के साथ प्रयोग करने में, नौ साल। इन नौ सालों में मार्टिन कुछ काम भी करते रहे और उनकी शादी भी हुई। उस समय तक वैज्ञानिकों को यह नहीं मालूम था कि पेट में पाचन की क्रिया होते कैसी है, पेट में जो पाचक रस होते हैं उनका क्या काम होता है, क्या वे पाचन में मदद करते हैं या केवल भोजन को तरल बनाने के लिए ही होते हैं। पहले तो उन्होंने यह देखना चाहा कि यदि पेट के पाचक रस को बाहर एक गिलास में निकाल लिया जाए और खाने की कोई चीज़ डुबोकर उसमें रख ली जाए तो क्या वह पड़ी पड़ी पच जाएगी। इसके लिए उन्होंने एक प्रयोग किया। एक ट्यूब में एक ट्यूब से पेट में से कुछ पाचक रस निकाल लिया। फिर 10 मिलीमीटर मिलीलीटर पाचक रस में एक उबली हुई मछली के 20 बारीक टुकड़े डालकर सुबह साढ़े आठ बजे रख दिए। इस गिलास को उतने ही तापमान में रखा जितना आमतौर पर हमारे पेट के अंदर होता है, लगभग 30 डिग्री सेंटीग्रेड। दोपहर के दो बजे तक उन्होंने देखा कि मछली के सब टुकड़े पूरी तरह से घुल चुके थे।
फिर उन्होंने इसी तरह कुछ और भोजन, कुछ और भोजन पेट के पाचक रस में रखा और वही मार्टिन को खिलाया। अलग अलग भोजन पचने में कितनी देर लगी उसकी, आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये हैं डॉक्टर और ये हैं मार्टिन। तालिका बना ली, डॉक्टर बोमट की तालिका देखो। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर बच्चों, ये बनाई थी तालिका, खाने की चीज़, पचने में लगा समय और गिलास के पोषक पाचक रस में और ये है पेट में। तो यहाँ पर कच्चा दूध दो घंटे पंद्रह मिनट, यहाँ पर चार घंटे पैंतालीस मिनट। यहाँ पर उबले दूध को कितना समय लगा, दो घंटे और चार घंटे पंद्रह मिनट गिलास में रखे हुए पाचक रस में। उसके बाद नंबर तीन पे आप देख रहे हैं पूरी तरह उबला अंडा, इसे लगे पचने में तीन घंटे तीस मिनट और जो बाहर पाचक रस गिलास में रखा था उसमें लगे आठ घंटे। उसके बाद कम उबला अंडा तीन घंटे में पचा और गिलास में छः घंटे तीस मिनट में। कच्चा अंडा फेंटा हुआ दो घंटे में और यहाँ चार घंटे पंद्रह मिनट में। इसी प्रकार कच्चा अंडा एक घंटे तीस मिनट और यहाँ पर चार घंटे। कहो अब क्या सोचते हो, है कुछ फ़ायदा इस पेट का? तो बच्चों आप देख रहे हैं यहाँ पर। तो फिर क्या होता है बच्चों, डॉक्टर बॉमेट ने मार्टिन के खिड़की वाले पेट के सहारे पाचन के कई रहस्य खोले। उन्होंने तालिका में तालिका से देखा कि पेट में खाना जल्दी पचता है। क्या तुम भी यह देख पाए? जल्दी पचने के लिए हमारा पेट खाने को खूब घुमाता हिलाता है। वे यह भी देख पाए जब मार्टिन दुखी या परेशान होता तो उसका खाना ठीक से नहीं पचता। यही नहीं, उन्होंने बताया कि हमारे पेट का पाचक रस यानी कि एसिड, जिसे अम्ल कहते हैं, की तरह होता है। क्या तुमने किसी को कहते सुना है कि पेट में एसिडिटी हो गई है, खासकर जब ठीक से खाना नहीं खाया हो या पचाया हो? कहते हैं ना बच्चों, आपने कई को सुना होगा कि उनके पेट में एसिडिटी है। उनकी वैज्ञानिक खोज को दुनिया के सभी वैज्ञानिकों ने सराहा। फिर कितने ही अन्य प्रयोग दुनिया के कोने कोने में किए गए। क्या तुमने क्या कहा तुमने, पेट में गोली मारकर? नहीं भाई, बाद में होने वाले ये प्रयोग किसी के पेट में गोली मारकर नहीं किए गए। ये प्रयोग दूसरे वैज्ञानिकों ने मशीनों की सहायता से किए। तो कहो कैसी लगी मार्टिन के पेट उर्फ तुम्हारे पेट की कहानी? और आपने देखा बच्चों, यहाँ पर नीचे लिखा है इस कहानी को लिखने वाली कौन है, अनीता रामपाल। तो कैसी लगी आपको कहानी बच्चों? चलिए इसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं थोड़ा और सोचो और चर्चा करो। तो आपने देखा यहाँ पर अगर डॉक्टर बॉमेट की जगह तुम होते तो पेट के रहस्य जानने के लिए क्या-क्या प्रयोग करते, उन प्रयोगों के नतीजे भी बताओ।
इसके बाद यहाँ पर जो है शिक्षकों के लिए कुछ संकेत है, ये आपके शिक्षक आपको बता देंगे। सही खाना और सही सेहत, डॉक्टर अर्पणा के पास इलाज के लिए दो बच्चे आए, रश्मि और कैलाश। दोनों बच्चों से डॉक्टर अर्पणा ने बातचीत की। बातचीत से कुछ जानकारी मिली जो नीचे दी है, तुम भी पढ़ो। तो यहाँ पर पढ़ें, क्या जानकारी दी। रश्मि, आप देख रहे हैं यहाँ पर रश्मि पाँच साल की और कैलाश सात साल का। आप एक बार इन्हें देख लें, ये है रश्मि और ये है कैलाश। आप देख रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो डॉक्टर से बातचीत हुई उसने क्या कहा, तीन साल की लगती है, हाथ पैर पतले और पेट फूला हुआ है, अक्सर बीमार रहती है, थकान के कारण बहुत बार स्कूल भी नहीं जा पाती, खेलने की ताकत भी नहीं होती। खाना खाने के बारे में बात करते हैं, पूरे दिन में थोड़े से चावल या एक आध रोटी भी मिली तो समझो उस दिन बहुत मिल गया। और यहाँ पर कैलाश के बारे में क्या रिपोर्ट आई, उम्र से बड़ा है, शरीर मोटा और थुलथुला है, पैरों में दर्द रहता है, फुर्ती से भी फुर्ती से कोई भी काम नहीं कर पाता, बस से स्कूल जाना, दिन में कई घंटों टीवी देखना और खाने के बारे में घर का बना खाना उसको पसंद नहीं, दाल चावल रोटी सब्जी से दूर रहता है, बाजार की चिप्स वगैरह कोल्ड ड्रिंक्स बस यही भाता है उसे। और यहाँ पर डॉक्टर ने दोनों का कद और वजन नापा और जांच भी की। दोनों बच्चों को कहा कि तुम्हारी बीमारी का एक ही इलाज है, सही खाना। तो बच्चों आप भी ध्यान रखें, हमेशा सही खाना खाया करो और बाहर की चीज़ों से दूर रहा करो। इसके बाद यहाँ पर जो है चर्चा करो है, आप इसे अपनी पुस्तक से पढ़ें, चर्चा करो, आप देख रहे हैं यहाँ पर। और इसी प्रकार से पता करो, ये भी आप अपनी पुस्तक से पढ़ें। इसके बाद यहाँ पर भरपेट खाना सभी बच्चों का हक। एक तरफ है कैलाश जो घर का खाना पसंद नहीं करता और दूसरी तरफ है रश्मि जिसको पेट भर खाने को मिलता ही नहीं। भरपेट खाना सभी बच्चों का अधिकार है। हमारे देश में लगभग आधे बच्चे रश्मि जैसे हैं, उन्हें ठीक तरह से बढ़ने के लिए जितना खाना चाहिए उतना भी नहीं मिलता। ये बच्चे कमज़ोर रहते हैं और कई बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। उड़ीसा के कालाहांडी जिले के बारे में पढ़ो और कक्षा में चर्चा करो। तो बच्चों ये सब चीज़ें आप जो है अपनी पुस्तक से पढ़ें। इसके बाद आइए हम आपको बता देते हैं यहाँ पर इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, क्योंकि वीडियो को काफ़ी समय हो चुका है। आप देखें अब इन प्रश्नों के उत्तर और इन्हें अपनी नोटबुक में भी नोट करें। तो बच्चों आप ध्यान दें, ये है chakhne se pachne tak आपका तीसरा पाठ और हम आपको बता रहे हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। अभ्यास प्रश्न उत्तर में चर्चा करो और लिखो, जो कि आपने अभी अपनी पुस्तक में पढ़ा। यहाँ पर पहला प्रश्न था, खट्टी इमली का नाम सुनते ही झूलन के मुंह में पानी आ गया। तुम्हारे मुंह में कब कब पानी आता है? अपनी पसंद की पांच चीज़ों के नाम और उनके स्वाद लिखो। तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे? अपना मनपसंद भोजन देखकर मेरे मुंह में पानी आ जाता है। इस प्रकार से आप उत्तर लिख सकते हैं और उन चीज़ों के नाम भी लिख सकते हैं आप, जैसे क्या चीज़ें हो सकती हो आपकी मनपसंद चीज़ें, जैसे चॉकलेट, उनका स्वाद कैसा होता है चॉकलेट का? मीठा। समोसे को देखकर आता है ना आपके मुंह में पानी, समोसा। और स्वाद कैसा होता है? नमकीन या मसालेदार। आइसक्रीम, आइसक्रीम से आपके मुंह में पानी आता है, स्वाद कैसा होता है? मीठा। इस प्रकार से आप उत्तर लिखते जाएं। और संतरा, संतरे से भी आपके मुंह में पानी आता है ना संतरा देखकर, कैसा होता है? खट्टा। और जलेबी मीठा यानी मीठी। तो इस प्रकार से आप पहले प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद दूसरा प्रश्न आपके लिए, तुम्हें एक ही तरह का स्वाद पसंद है या अलग-अलग, क्यों? तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे बच्चों? मुझे अलग-अलग तरह के स्वाद पसंद हैं, एक ही तरह की स्वाद से बोरियत होती है। और तीसरा प्रश्न लिखेंगे आप, उसका उत्तर, झूलन ने झुम्पा को नींबू के रस की कुछ बूंदें चखाई, क्या कुछ बूंदों से स्वाद का पता चल सकता है? तो उत्तर में लिख सकते हैं आप बच्चों, हाँ, खट्टे की कुछ बूंदों से ही स्वाद का पता चल जाता है, लगता है ना बच्चों। इसके बाद चौथा प्रश्न है, अगर तुम्हारी जीभ पर सौंफ के दाने रखें तो क्या बिना चबाए उसे पहचान पाओगे? कैसे? उत्तर लिख सकते हैं आप, हाँ, खाने की चीज़ को हम बिना छुए बिना चबाए उसके स्वाद और खुशबू से पहचान सकते हैं। और बच्चों आपको तो मालूम ही है ना सौंफ कितनी खुशबूदार होती है। उसके बाद पांचवा प्रश्न है आपके लिए, खेल में झुम्पा ने मछली कैसे पहचान ली? वे कौन सी चीज़ें हैं जो तुम बिना देखे चखे केवल सूंघकर पहचान सकते हो? यहाँ पर लिखेंगे आप सूंघकर पहचान सकते हो। उत्तर में लिखेंगे, खेल में झुम्पा ने मछली को उसके सुगंध से पहचान लिया। मछली को हम बिना देखे और बिना चखे केवल सूंघकर पहचान सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर छठा प्रश्न बच्चों ध्यान दें, क्या तुम्हारे घर पर किसी ने तुम्हें नाक बंद करके दवाई पीने को कहा है? वे ऐसा क्यों कहते हैं? तो आप उत्तर में लिखेंगे, नाक बंद करके दवाई पीने से दवा की गंध नहीं लगती। खाने के सुगंध पर भी खाने का स्वाद निर्भर करता है और आपको तो मालूम ही है ना दवा पे गंध आती है, इसलिए नाक बंद करके पीने से उसकी गंध का पता नहीं चलता और आप पी लेते हैं, इससे आपकी बीमारी या आपका रोग कट जाता है। इसके बाद आगे आपके लिए प्रश्न है, आप देखें अपनी पाठ्य पुस्तक में प्रश्न संख्या 24 पर आपके लिए कुछ प्रश्न हैं। आप 24 नंबर पेज पर जाएं तीसरे पाठ के, तो यहाँ पर है आंख बंद करके स्वाद पहचानो। आपके लिए प्रश्न होंगे इसमें, आंख बंद करके स्वाद पहचानो, अलग-अलग स्वाद की कुछ चीज़ें इकट्ठी करो और अपने साथी के साथ झूलन और झुम्पा की तरह खेल खेलो। अपने साथी को चीज़ें चखाओ और पूछो। पहला प्रश्न है, स्वाद कैसा था, खाने की चीज़ क्या थी? तो उत्तर लिखेंगे आप, खाने के स्वाद मीठा था, खाने की चीज़ चीनी थी। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, जैसे जीभ के कौन से हिस्से में स्वाद ज़्यादा पता चल रहा था? आप आगे पीछे बाईं या दाईं तरफ, आप उत्तर में लिखेंगे आगे के हिस्से में स्वाद ज़्यादा पता चल रहा था। इसी प्रकार से अगला प्रश्न होगा आपके लिए, तुम्हें जीभ के कौन से हिस्से में कौन सा स्वाद ज़्यादा पता चला, अपने अनुभव के आधार पर चित्र में लिखो। तो आप क्या करेंगे, अपने आप चित्र बनाएंगे और उसमें जीभ के हिस्से पर बताएंगे कि कौन से उसमें आपको ज़्यादा स्वाद का अनुभव मिला। इसके बाद बच्चों चौथा प्रश्न है यहाँ पर, कुछ खाने की चीज़ों को मुंह के किसी और हिस्से पर रखो होंठ, तालू, जीभ के नीचे। क्या कहीं और भी स्वाद का पता चला? उत्तर लिखेंगे, नहीं, स्वाद का पता नहीं, कहीं और नहीं चलता है। कहाँ लगता है बच्चों? स्वाद का पता केवल जीभ पर लगता है, जीभ के आगे वाले हिस्से में। इसके बाद जीभ के अगले हिस्से को किसी साफ कपड़े से पोंछो ताकि वह सूखी हो जाए। अब वहाँ चीनी के कुछ दाने या शक्कर रखो। क्या कुछ स्वाद आया? सोचो, ऐसा क्यों हुआ होगा? उत्तर में लिखेंगे आप, उत्तर क्या लिखेंगे? इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे, कोई स्वाद नहीं आया क्योंकि जीभ पर लार नहीं थी। जब लार भोजन में मिलता है तभी भोजन का स्वाद पता चलता है। इस प्रकार से आप उत्तर लिखेंगे। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है आपके लिए नंबर छः पे, शीशे के सामने खड़े होकर अपनी जीभ की सतह को ध्यान से देखो, कैसी दिखती है? क्या जीभ पर कुछ दाने दाने जैसे दिखते हैं? उत्तर लिखेंगे आप, हाँ, मेरी जीभ पर दाने दाने जैसे दिखते हैं। और चाहे तो बच्चों आप खुद भी शीशे के सामने खड़े होकर देखना अपनी जीभ को, उसमें दाने आपको नजर आएंगे। इसके बाद अब चलेंगे आप अगले पेज नंबर पर, पेज नंबर 25 पर। वहाँ पर आपके लिए प्रश्न है, अगर कोई हमसे पूछे कि कच्चे आंवले या खीरे का क्या स्वाद है तो हमें सोचना पड़ेगा। तुम खाने की इन चीज़ों टमाटर, प्याज, सौंफ, लौंग आदि का स्वाद बताओगे। स्वाद बताने के लिए कुछ शब्द ढूंढो और खुद से सोचकर बनाओ। तो यहाँ पर आप देखें उत्तर क्या लिखेंगे आप, खाने की चीज़ें और स्वाद। इस तरह से आप एक टेबल बनाएंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर टेबल, ये टेबल बनाएंगे आप और उसमें लिखेंगे खाने की चीज़ें और स्वाद। तो सबसे पहले आपने लिखा टमाटर, टमाटर कैसा होता है बच्चों? खट्टा। और प्याज का लिखेंगे आप कड़वा या कसैला, और सौंफ का मीठा या सनसनी देने वाला। इस प्रकार से आप लिखते जाएंगे। इसके बाद आपके लिए अगला प्रश्न है यहाँ पर आठवां, कुछ चीज़ें चखने के बाद झुम्पा बोली सी सी सी, सोचो उसने क्या खाया होगा। समझ सकते हैं ना बच्चों आप, झुम्पा ने मिर्च खाया होगा। आप भी मिर्च खा के देखना, सी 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 की आवाज़ आएगी आपके मुंह से, जलन होती है ना जीभ में, इसलिए तो। उसके बाद नौवां प्रश्न है आपके लिए, तुम भी इसी तरह कुछ खाने के स्वादों के लिए आवाज़ें निकालो। अपने साथी से कहो वह तुम्हारे हाव भाव देखकर अनुमान लगाए कि तुमने क्या खाया होगा। तो करें बच्चों, आप स्वयं करें, कुछ चीज़ें खाओ और अपने दोस्त को बोलो कि पहचानो मैंने क्या खाया। इसके बाद दसवां प्रश्न आपके लिए, पहले रोटी का टुकड़ा या फिर कुछ चावल मुंह में डालो और तीन चार बार चबाकर निकल जाओ। अब है यहाँ पर प्रश्न आपके लिए, क्या चबाने से स्वाद में बदलाव आया? उत्तर लिखेंगे नहीं, कोई बदलाव नहीं आया। दूसरा प्रश्न है खै वाला, अब रोटी का टुकड़ा या कुछ चावल मुंह में डालो और बीस पच्चीस बार चबाओ, क्या देर तक चबाने से स्वाद में बदलाव आया? आप क्या उत्तर लिखेंगे, हाँ, देर तक चबाने से भोजन मीठा हो जाता है।
और इसके बाद आप चलेंगे अगले पेज पर। अगला पेज 26 नंबर पेज पे चलें आप, और वहाँ पर आपके लिए प्रश्न है, घर में लोग तुम्हें क्या कहते होंगे? खाना धीरे धीरे खाओ, ठीक से चबाओ, खाना अच्छे से पचेगा। सोचो वे ऐसा क्यों कहते होंगे? आप उत्तर लिखेंगे, मेरी माँ हमेशा कहती है कि खाना धीरे धीरे खाओ, चबा कर खाओ, क्योंकि खाना पचाने के लिए उसे अच्छी तरह चबाना आवश्यक होता है। तो आप भी अच्छी तरह चबाएंगे ना बच्चों, खाना धीरे धीरे खाया करो और देर तक चबाया करो, उससे अच्छा स्वाद आता है। अगला प्रश्न आपके लिए, जब तुम कोई सख्त चीज़ जैसे अमरूद खाते हो तो उसे मुंह में डालने से लेकर निगलने तक कौन से बदलाव आते हैं और कैसे? तो आप उत्तर लिखेंगे, जब हम अमरूद खाते हैं तो वो पहले सख्त और कड़वा लगता है, फिर धीरे धीरे मीठा और मुलायम हो जाता है। अगला प्रश्न है आपके लिए यहाँ पर तीसरा, सोचो हमारे मुंह में लार का लार क्या क्या काम करती होगी? उत्तर लिखेंगे आप, लार हमारे भोजन को मुलायम मीठा बनाता है और ये पाचन में मदद भी करती है। तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न का उत्तर लिखें। इसके बाद बच्चों अगले पेज पर चलते हैं, पेज नंबर 27 पर, और वहाँ पर आपके लिए कुछ प्रश्न होंगे। दिल की बात आपने पढ़ा था ना अभी, दिल की बात, तो उसी में आपके लिए प्रश्न है। पहला प्रश्न आपके लिए, तुम्हें क्या लगता है शरीर में खाना कहाँ कहाँ जाता होगा? दिए गए चित्र में खाना जाने का रास्ता अपने मन से बनाओ, अपने साथी का चित्र भी देखो। क्या तुम्हारा मित्र, क्या तुम्हारा चित्र और साथी का चित्र एक जैसा है या अलग-अलग है? तो मुँह से उत्तर लिखेंगे आप, मुँह से खाना पेट तक जाता है, मेरे और मेरे साथी का चित्र एक समान है। इस प्रकार से आप उत्तर लिख सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, क्या तुमने किसी को कहते सुना है मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं? तुम्हें क्या लगता है भूख लगने पर सचमुच पेट में चूहे कूदते हैं? आपके भी कूदते हैं बच्चों? नहीं ना? चलिए उत्तर क्या लिखेंगे आप, हाँ, मैंने अक्सर लोगों को कहते सुना है कि भूख के मारे पेट में चूहे कूद रहे हैं। पेट में चूहे कभी नहीं कूदते। भूख लगने पर पेट में कुछ हलचल जैसा महसूस होता है। पेट में चूहे कूदना एक मुहावरा है, आप ध्यान रखें बच्चों, जिसका अर्थ होता है जोर की भूख लगना। अगला है यहाँ पर तीसरा प्रश्न आपके लिए, तुम्हें कैसे पता चलता है कि तुम्हें भूख लगी है? उत्तर में क्या लिखेंगे, जब मुझे भूख लगती है तो मेरे पेट में अजीब सी हलचल होने लगती है। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद चौथा प्रश्न है आपके लिए यहाँ पर, सोचो अगर तुम दो दिन तक कुछ भी न खाओ तो क्या होगा? उत्तर लिखेंगे आप, अगर हम दो दिन तक कुछ भी न खाएं तो कमज़ोर और बीमार हो जाएंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है, क्या तुम दो दिन तक पानी के बिना रह सकते हो? सोचो जो पानी हम पीते हैं वह कहाँ जाता होगा? उत्तर में लिखेंगे आप, नहीं, हम एक भी दिन बिना पानी के नहीं रह सकते। पानी हमारे शरीर के बहुत कार्य में मदद करता है, जैसे पाचन में, उत्सर्जन में। शरीर का ज़्यादातर पानी मूत्र और पसीने के द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है।
इस प्रकार से आप उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद अगला पेज है बच्चों आपके लिए 28 नंबर पेज पे चलेंगे आप। पेज नंबर 28, 28 पर चलेंगे और पहला प्रश्न होगा आपके लिए, तुम्हें याद होगा कि तुमने चौथी कक्षा में नमक चीनी का घोल बनाया था, बनाया था ना बच्चों? चलिए आगे पढ़ते हैं। नीतू के पिताजी ने भी यही घोल उसे दिया। सोचो उल्टी दस्त होने पर यह घोल क्यों देते होंगे? क्यों देते हैं बच्चों नमक चीनी का घोल, आपको मालूम है? चलिए नहीं है मालूम तो कोई बात नहीं, हम आपको बता देते हैं। उल्टी होने पर शरीर से पानी, नमक और चीनी निकल जाता है, जिसे पूरा करने के लिए यह घोल दिया जाता है। इस प्रकार आप उत्तर लिख सके सकेंगे। इसके बाद दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, क्या तुमने कभी ग्लूकोज शब्द सुना है या लिखा हुआ देखा होगा? कहाँ देखा बच्चों? उत्तर लिखेंगे आप, हाँ हमने ग्लूकोज शब्द सुना है और ग्लूकोज के डिब्बे पर ग्लूकोज लिखा हुआ देखा है। मैंने टीवी पर विज्ञापन में भी ग्लूकोज देखा है। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है यहाँ पर, तीसरा प्रश्न, क्या तुम्हें या तुम्हारे घर में कभी किसी को ग्लूकोज चढ़ाया गया? कब और क्यों चढ़ाया गया, उसके बारे में अपने साथियों को बताओ। उत्तर लिखेंगे आप, मेरे घर में मेरे दादाजी को ग्लूकोज चढ़ाया गया था जब वो हॉस्पिटल में भर्ती थे, या कुछ आप अन्य लिख सकते हैं जिसको भी आपने देखा उसके बारे में लिख सकते हैं। अगला है यहाँ पर चौथा प्रश्न, नीतू की टीचर उसे हॉकी खेलते समय बीच बीच में ग्लूकोज पीने को देती है या पीने को कहती है, सोचो या खेल के दौरान ग्लूकोज क्यों पीती होगी? तो आप भी पीते हैं बच्चों, जब आप खेलते हैं तो ग्लूकोज पीते हैं घर में आकर। उत्तर लिखेंगे आप, खेलने से या दौड़ने से शरीर से बहुत पसीना निकलता है जिससे कमजोरी होती है, इसलिए खेलने के दौरान ग्लूकोज पीते रहना चाहिए। आप भी पिए बच्चों, इससे फुर्ती बनी रहती है शरीर में, स्फूर्ति, ताजगी बनी रहती है। इसके बाद पांचवा प्रश्न है आपके लिए, चित्र देखकर बताओ नीतू को ग्लूकोज कैसे चढ़ाया गया होगा। उत्तर लिखेंगे, नीतू को ग्लूकोज एक सुई के द्वारा चढ़ाया गया। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों 31 नंबर पेज यानी 31 पेज नंबर 31 पर आप चलेंगे और वहाँ पर आपको कुछ प्रश्न मिलेंगे, सोचो और चर्चा करो। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है आपके लिए, अगर बोमोंट की जगह तुम होते तो पेट के रहस्य जानने के लिए क्या-क्या प्रयोग करते, उन प्रयोगों के नतीजे भी बताओ। तो आप उत्तर लिखेंगे कि पेट के रहस्य जानने के लिए मैं इंटरनेट से जानकारी इकट्ठा करूंगा। इसी प्रकार तो करेंगे ना बच्चों आप। और इसके बाद अगला पेज है आपका 33 नंबर पेज पर चलेंगे आप और वहाँ पर आपके लिए प्रश्न है, चर्चा करो। तो पहला प्रश्न है वहाँ पर आपके लिए 33 नंबर पेज पर, तुम्हें क्या लगता है रश्मि पूरे दिन में एक ही रोटी क्यों खाती होगी? उत्तर लिखेंगे आप, रश्मि बहुत ही गरीब परिवार से थी, इसलिए वह पूरे दिन में एक ही रोटी से अधिक नहीं खा पाती थी क्योंकि उसे मिल नहीं पाती थी। और इसी प्रकार दूसरा प्रश्न है, क्या कैलाश को खेलकूद में दिलचस्पी होगी। उत्तर लिखेंगे आप, कैलाश बहुत मोटा था। मोटा आदमी सुस्त और आलसी होता है, इसलिए कैलाश को खेल कूद में दिलचस्पी नहीं होगी। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न है बच्चों, सही खाने से तुम क्या समझते हो? उत्तर लिखेंगे, जिस खाने से सही पोषण मिले वही सही खाना है। इस प्रकार आप तीसरे प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। उसके बाद चौथा प्रश्न है आपके लिए, तुम्हारे हिसाब से रश्मि और कैलाश का खाना ठीक क्यों नहीं है? लिखो। तो आप उत्तर लिखेंगे, रश्मि ज़रूरत से कम खाती है, जबकि कैलाश घर का खाना नहीं खाता। वो बाजार की चिप्स, बर्गर, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह लेता है। दोनों ही सही नहीं है। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। अगला है यहाँ पर बच्चों आपके लिए प्रश्न है, पता करो। आप देख रहे हैं यहाँ पर पता करो। पहला प्रश्न है, दादा दादी से पूछो कि जब वे तुम्हारी उम्र के थे तब वे एक दिन में क्या क्या काम करते थे, क्या खाते थे और कितना खाते थे। अब तुम अपना सोचो, तुम भी जो खाते हो और जो काम करते हो क्या उनके जैसा है या उनसे अलग है। तो आप उत्तर लिखेंगे, मेरे दादा दादी जब मेरी उम्र के थे तो वे दाल चावल, हरी सब्जियां, ताज़े फल आदि खाते थे और दूध पिया करते थे। वे मीलों पैदल चलते और बागवानी करते थे, खेतीबाड़ी करते थे ना। हम दाल चावल के साथ साथ बाजार के बने सामान ज़्यादा खाते हैं। हम स्कूल बस से जाते हैं, टीवी और कंप्यूटर पर ज़्यादा समय बिताते हैं। हम कोई व्यायाम या शारीरिक परिश्रम नहीं करते। इस प्रकार ही तो करते हैं ना बच्चों आप। आप जो है सारे दिन टीवी मोबाइल पर बैठे रहते हैं। तो इसी प्रकार से आप जो है अच्छी चीज़ें भी कम खाते हैं, कुल बाज़ार का खाना खाते हैं, जिससे कमजोरी आती है। और यहाँ पर जो है आप चलेंगे आप पेज नंबर थर्टी फोर यानी चौंतीस नंबर पेज पर आपके लिए प्रश्न यहाँ पर सोचो और चर्चा करो। तो पहला प्रश्न आपके लिए, क्या तुम किसी ऐसे बच्चे को जानते हो जिसे दिन भर भी खाने को कुछ नहीं मिलता, इसके क्या कारण हो सकते हैं? आप उत्तर लिखेंगे, हाँ, मेरे पड़ोस में एक बच्चा है जिसे दिन भर कुछ खाने को नहीं मिलता, क्योंकि उसकी माँ दिन भर मजदूरी करती है और शाम में ही अपने बच्चों को खाना दे पाती है। तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, दूसरा प्रश्न है, क्या तुमने कभी ऐसे गोदाम देखा है जहां बहुत सारा अनाज रखा हो और कहाँ देखा? देखा है बच्चों आपने ऐसी जगह कोई जहां बहुत सारा गेहूं चावल पड़ा हुआ हो? उत्तर लिखेंगे आप, हाँ, हमने अनाज का गोदाम देखा है जिसमें बहुत सारा अनाज रखा है। वे ये हमारे घर से थोड़ी दूरी पर है, हम क्या समझें? और इसका मतलब यहाँ पर जो है तीसरा प्रश्न है आपके लिए, जब तुम्हें जुकाम होता है तो खाना बेस्वाद क्यों लगता है? उत्तर लिखेंगे, जुकाम होने पर हमारी नाक बंद हो जाती है, स्वाद का पता खाने के सुगंध से ही चलता है, इसलिए नाक बंद होने से स्वाद का बंद होने से खाना बेस्वाद लगता है। देख रहे हैं ना आप बच्चों, एक बात का ध्यान रखें बच्चों, यहाँ पर यहाँ पर है, हाँ हमने अनाज का गोदाम देखा है जिसमें बहुत सारा अनाज रखा है, ये हमारे घर से थोड़ी दूरी पर है। और इसके बाद हम क्या समझें ये ना लिखें आप, इसे आप बिल्कुल ना लिखें यहाँ पर इतना, ये यहाँ पर ना लिखें, इतना लिखें आप, हाँ और यहाँ तक। इसके बाद अगला प्रश्न था यहाँ पर, जब तुम्हें जुकाम होता है तो खाना बेस्वाद क्यों लगता है? तो आप उत्तर क्या लिखेंगे, जुकाम होने पर हमारी नाक बंद हो जाती है, स्वाद का पता खाने के सुगंध से ही चलता है। जब नाक बंद हो जाएगी तो स्वाद बेस्वाद लग जाएगा, यानी खाना बेस्वाद लगता है, स्वाद नहीं आता उसमें। और इसी प्रकार से आप लिखेंगे चौथा प्रश्न है यहाँ पर, देख रहे हैं ना आप, अगर ऐसा कहा जाए हमारा मुंह में मुंह ही पचाना शुरू कर देता तो तुम कैसे समझाओगे, लिखो। तो आप लिखेंगे हमारे मुंह से एक तरह की लार निकलती है, इस लार से मुंह में ही पाचन क्रिया शुरू हो जाती है। इस प्रकार आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों, पांचवा प्रश्न है, सही खाना न मिले तो बच्चों को क्या क्या परेशानी हो सकती है। यहाँ पर आप लिखेंगे बच्चों को, यहाँ पर लिखेंगे आप बच्चों को सही खाना न मिले तो बच्चों को क्या क्या परेशानी हो सकती है। आप उत्तर में लिखेंगे सही खाना न मिलने पर बच्चे कमज़ोर और बीमार हो जाते हैं। यही आप उत्तर लिखेंगे बच्चों। तो इस प्रकार से इस पाठ से संबंधित यहाँ पर आपके सारे प्रश्न जो है समाप्त होते हैं। उम्मीद है कि आपने इस पाठ को भी आपने अपनी पाठ्य पुस्तक से पढ़ा होगा और उसके प्रश्न उत्तर आप यहाँ से सीख सकते हैं। आप इन प्रश्नों के उत्तर और जो कुछ भी आपको यहाँ पर बताया गया उसे ध्यानपूर्वक फिर से सुनें, वीडियो को बार बार देखें, सुनें, समझें और अपनी नोटबुक में इन प्रश्नों के उत्तर भी नोट करेंगे। तो बच्चों, इसी प्रकार आप पर्यावरण अध्ययन यानी कि EVS से संबंधित सभी प्रश्नों के उत्तर और सभी पाठों के विषय में जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो आपको पसंद आई हो, सारे प्रश्नों के उत्तर आपकी समझ में अच्छे से बैठे हों तो आप जो है लाइक करें वीडियो को और अपने यार दोस्तों में शेयर करें ताकि उन्हें भी थोड़ा ज्ञान मिल पाए। इसके साथ ही लेते हैं विदा। इसी प्रकार लगातार जुड़े रहें हमारे साथ और बार-बार देखें और सुनें, समझें और अपनी परीक्षा की तैयारियां करें। आपका दिन शुभ हो।